कोरोना वाइरस से दुनिया में सबसे जाधर प्रभावत अमेरिका में अब ब्राजिल में पैदा हुआ कोरोना वाइरस का नया स्ट्रेन पहुँच गया है। ब्राजिल के सुपर कोविड स्ट्रेन के पहली बार अमेरिका में पहुँचने से देश्चत बढ़ गई है। कोरोना के इस नए स्ट्रेन के बारे में आशंका जताई जा रही है कि ये COVID-19 वैक्सीन को भी आंचिक रूप से मात दे सकता है। इस नए स्ट्रेन को P1 नाम दिया गया है और इसका पहला मामला मिनिसोटा में पाया गया है। ब्राजील के कोरोना वाइरस के स्ट्रेन के बारे में विशेशक्यों का कहना है कि ये सामाने कोरोना वाइरस से 50 प्रतिशत जादा संक्रामक है। मिनसोटा के मरीज को जनवरी के पहले हफ़ते में कोरोना वाइरस के लक्षन मिले। इसके बाद उनकी जाच की गई तो उन्हे कोरोना वाइरस से पॉजिटिव पाया गया उन्होंने बताया कि हाल ही में वो ब्राजील गए थे और उन्हें खुद को अलग थलग रखने के लिए कहा गया है इससे पहले सोमवार को अमेरिकी खाद एवं ओशदी प्रशाशन के पूर्व कमिशनर डॉक्टर स्कॉट गॉट बिल ने चेताब नी दी थी कि अमेरिका में पहले ही ब्रजील का सूपर कविट स्ट्रेंट पहुच चुका है उन्होंने इस सीबीएस न्यूज चैनल से बाच्चीत में कहा दक्षण एफ्रिकी और ब्रजील के स्ट्रेंट यहां मौजूद हैं इनमें काफी कुछ अंतर है लेकिन दोनों में कई समानना ताइम ही है कोरोना वाइरस का यह स्ट्रेंट अमेरिका में मौजूद है लेकिन हम उसकी जाच नहीं कर रहे हैं अगर आपको यह रिपोर्ट पसंद आई तो उसे लाइक को शेक करें साथ ही अपनी व्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए